Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक जिसका नाम है the proposal. इसके साथ ही अगर आप मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप nyi shuruwaat जो चैनल है उसे ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम पर। सो, सबसे पहले ये जो टॉपिक है इसके बारे में आपको बेसिक बातें बता देती हूँ, उसके बाद हम इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसमें एक करैक्टर है जिसका नाम है लोमोव। तो वो क्या करता है कि अपने नेबर में ही एक लड़की रहती है, उससे प्रपोज करने के लिए जाता है। जैसे वो उसके घर पर जाता है तो वो उसके फादर से मिलता है। तो जो गर्ल के फादर होते हैं वो उस पर्सन को जानते ही थे, लोमोव को। तो वो जो लड़का होता है वो उसके फादर को कहता है कि मैं आपकी लड़की को क्या है प्रपोज करने के लिए आया हूँ। तो जो फादर होते हैं वो भी खुश हो जाते हैं क्योंकि वो एक अच्छा रिश्ता होता है उनके लिए। तब वो क्या करते हैं कि वो उस लड़के को बिठाते हैं घर पर और रूम में अपनी बेटी को बुलाने के लिए चले जाते हैं। जब लड़की बाहर आती है, मतलब जहाँ पर वो लड़का बैठा हुआ होता है, रूम से बाहर आती है, तब क्या होता है कि लड़का पहले लड़की से हालचाल वगैरह पूछता होता है। तभी वो हालचाल जब पूछ रहे होते हैं तो एक एरिया के बारे में एक जगह होती है जिसके बारे में वो बात कर रहे होते हैं और उनका आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाता है। दोनों के बीच में लड़ाइयाँ होने लग जाती हैं, आर्ग्यूमेंट्स बढ़ जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि वो ये भूल जाते हैं कि वो जो लड़का है वो उस लड़की को प्रपोज करने के लिए आया है। अब क्या होता है कि गुस्से में जो फादर होता है वो भी क्या होता है कि उस आर्ग्यूमेंट में इन्वॉल्व हो जाता है, तो गुस्से में उसको बाहर निकाल देता है। जब उस लड़के को बाहर निकाल देता है तो अंदर घर पर ही वो गुस्से में बोल रहा होता है उसके बारे में, लड़के के बारे में, और बात बात में क्या है वो कह देता है कि ये लड़का आया था तेरे को प्रपोज करने के लिए, आया बड़ा। तो ऐसे में क्या होता है, जैसी लड़की को पता चलता है तो लड़की कहती है कि अरे ये क्या कर दिया, हमने उसी को घर से बाहर निकाल दिया। तो वो अपने फादर को कहती है कि आप उसे वापस बुलाओ। फिर वो लड़का वापस आता है, फिर वो कहते हैं कि चलो हम कोई और टॉपिक पे बात करते हैं ताकि मामला सही हो जाए। वो किसी और टॉपिक पे बात करते हैं, तभी क्या होता है कि वो डॉग्स पे आ जाती है लड़की। वो लड़की कहती है कि जो मेरे पास डॉग है वो तुम्हारे डॉग से ज़्यादा अच्छा है। दोनों का इस बात पर क्या है आर्ग्यूमेंट होने लग जाता है। दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स चलते रहते हैं। तभी क्या होता है, वो जो लोमोव होता है, लड़का होता है, उसे कोई प्रॉब्लम होती है जिसके कारण क्या है वो बेहोश हो जाता है। फिर जो बाप बेटी होते हैं वो दोनों क्या कि उसे होश में लाने की कोशिश करते हैं और जैसे ही वो होश में आ जाता है तब जो लड़की का फादर होता है वो लड़के का हाथ अपनी डॉटर के हाथ में रख देता है और इस तरीके से <clears throat> दोनों के जो प्रपोज यानी कि वो जो लड़के का प्रपोजल होता है उसे एक्सेप्ट कर लिया जाता है। लेकिन बाद में भी क्या है कि आर्ग्यूमेंट्स उनके बीच में चलते ही रहते हैं। यही स्टोरी है कि एक पर्सन है जो कि प्रपोज करने के लिए आता है, लेकिन दोनों के बीच में क्या आर्ग्यूमेंट्स होने लग जाते हैं किसी दूसरे टॉपिक पर, और इसी आर्ग्यूमेंट्स में क्या है कि वो अपना जो मेन काम होता है प्रपोज करने का वही भूल जाता है। तो इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हम हमारा जो मेन लक्ष्य है हमें उससे कभी भी भटकना नहीं चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं story English with Hindi.
तो सबसे पहले हम करेंगे इंट्रोडक्शन। आपको पॉइंट्स के अकॉर्डिंग लिखना हो तो the proposal is one act play that begins with the young man Lomov. ये जो प्रपोजल है तो ये क्या है, एक वन एक्ट प्ले है जिसकी स्टार्टिंग होती है एक यंग मैन से जिसका नाम होता है Lomov, presenting a marriage proposal to his neighbour's daughter, जो कि क्या है कि एक मैरिज का प्रपोजल लेकर आता है अपने नेबर में रहने वाली लड़की के लिए। Before he could actually convey it to the girl, before यानी कि अभी वो लड़की को कन्वे करता, प्रपोज के लिए मनाता, they enter into an argument about oxen meadow. तो वो क्या है कि एक आर्ग्यूमेंट करने लग जाते हैं और वो आर्ग्यूमेंट होता है ऑक्सन मिडो, एक एरिया है जिसके ऊपर क्या है आर्ग्यूमेंट होने लग जाता है। Chubukov the lady's father also join the heated discussion. लड़का और लड़की के बीच में क्या होता है आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। तभी क्या होता है कि जो लड़की के फादर होते हैं वो क्या है कि वो भी इस डिस्कशन में, इस आर्ग्यूमेंट में क्या है ज्वाइन हो जाते हैं, वो भी क्या है आर्ग्यूमेंट करने लग जाते हैं। आफ्टर दे एंड दिस, और जैसे ही ये टॉपिक ख़त्म होता है, they enter into another arguments, तो वो दूसरे टॉपिक पर आर्ग्यूमेंट करने लग जाते हैं और वो दूसरा टॉपिक क्या होता है अबाउट देयर डॉग्स, उनके डॉग्स के बारे में। And which one is better than the other, कि किसका डॉग ज़्यादा अच्छा है। In the midst of all of this, ये आर्ग्यूमेंट सभी चल ही रहा होता है। Proposal gets forgotten until Lomov fall off due to his palpitation and Chubukov instantly puts her daughter's hand in Lomov's. तो अभी क्या होता है कि ये चल ही रहा होता है जिसमें क्या होता है कि जो लोमोव होता है वो भूल ही जाता है प्रपोज करना। तभी क्या है कि इनके बीच में आर्ग्यूमेंट्स चल रहा होता है, लोमोव को प्रॉब्लम होती है जिसके कारण क्या है कि वो बेहोश हो जाता है। और जैसे ही वो होश में आता है तो जो लड़की का फादर होता है चुबुकोव, वो क्या करता है कि अपनी डॉटर का जो हैंड है वो लोमोव के हैंड में दे देता है। इससे क्या होता है कि वो जो लड़की का प्रपोज होता है वो एक्सेप्ट कर लिया जाता है। But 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 unfortunately the quarrelling still continue. फिर भी क्या होता है कि किसी टॉपिक पर वो डॉग्स वाला जो टॉपिक होता है उसके ऊपर अभी भी उनकी जो आर्ग्यूमेंट्स होती है वो चल ही रहा होता है। ये तो हो गया आपका इंट्रोडक्शन जो कि आपको लिखना है। देन आप लिखोगे समरी। क्वेश्चन किसी भी तरीके का है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपको समरी आनी चाहिए, क्योंकि मेन टॉपिक है जो मेन बात है वो समरी पर ही होती है। सो स्टार्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पर स्टार्टिंग लिखनी है the play rises with, okay. तो ये प्ले की स्टार्टिंग होती है with Lomov entering his neighbour Chubukov house fully dressed up in his evening attire. अब क्या होता है कि जो लोमोव होता है वो क्या है कि चुबुकोव हाउस यानी कि अपने नेबर में ही क्या है कि आता है और उस अच्छे तरीके से वेल ड्रेस्ड होकर आता है। Chubukov is surprise to see him well dressed. तो जो चुबुकोव होता है वो हैरान हो जाता है, वो कहता है कि आज इतने अच्छे कपड़ों में कैसे। आस्क हिम द ओकेजन। तो वो क्या है कि ओकेजन के बारे में पूछता है कि तुमने इतने अच्छे कपड़े आज क्यों पहन रखे हैं, कहीं जाना वगैरह है या फिर कोई अच्छी चीज़ है, तो ये पूछने लग जाता है। नॉर्मली हम भी जब कोई हमारे सामने अच्छे कपड़े पहन कर आता है तो हम सोच में पड़ ही जाते हैं कि आज इतना अच्छे तरीके से कैसे तैयार हुआ हुआ है, पार्टी शार्टी वाले कपड़े कैसे पहन रखे हैं, कहीं जाना जुना है या नहीं। लोमोव रिवील्स दैट, तो जो लोमोव होता है वो कहता है he had come to make a request, कि वो यहाँ पर एक रिक्वेस्ट के लिए आया है, यानी कि वो एक रिक्वेस्ट करने के लिए आया है। Chubukov anticipate that he must have come to ask for money which he does not intend on giving. तो जैसे उसने सुना कि एक रिक्वेस्ट के लिए वो अपने मन में सोचने लग जाता है कि पक्का ये पैसे पूसे मांगने के लिए आया है, लेकिन वो उसको देना नहीं चाहता है। ऑन बीइंग रिवील दैट, लेकिन तभी क्या होता है, जो लोमोव होता है वो कहता है had come to ask for Chubukov's daughter Natalia's hand in marriage. तो जो लोमोव होता है वो कहता है कि मैं आपकी डॉटर का हाथ मांगने के लिए आया हूँ, मीन्स कि मैं उसे प्रपोज करने के लिए आया हूँ। Chubukov gets filled with excitement and leaves to call Natalia. अब क्या होता है कि जो चुबुकोव होता है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि उसे ये रिश्ता अच्छा लगता है और वो उस जगह को छोड़कर, यानी कि जो लॉबी जहाँ पर बैठे हुए होते हैं या फिर तो वहाँ उस एरिया को छोड़कर वो रूम में जाता है नोटलिया को बुलाने के लिए। Lomov is a thirty five year old gentleman. जो लोमोव है वो क्या है कि पैंतीस सालों का एक आदमी है, who suffer from palpitation, get upset very easily and does not sleep well. अब इसको एक प्रॉब्लम होती है जिसके कारण क्या है कि ये अपसेट जल्दी हो जाता है एंड ये ढंग से सो भी नहीं पाता है। ही थिंक, उसने सोचा, it is the best age for him to get married and he is happy that, तो वो सोचता है कि यही एक सही एज है जब उसको शादी कर लेनी चाहिए एंड ही इज़ हैप्पी और वो खुश है। He has his mind made up about Natalia, कि उसने अपने माइंड को तैयार कर लिया है शादी के लिए और शादी किससे करेगा, नोटलिया से। अकॉर्डिंग टू हिम, उसके अनुसार Natalia is average looking a good housekeeper. तो वो सोचता है कि जो नोटलिया है वो दिखने में भी ठीक ठाक है और वो अच्छी हाउस कीपर भी है, उसे यही चाहिए था और वो ऐसी ही है। व्हेन नोटलिया अराइव्स, तो जो नोटलिया होती है वो रूम में काम कर रही होती है और जैसी वो वहाँ पर आती है, Lomov began the conversation about how grateful and glad he is that both their families are on good terms since the big, very beginning.
अब क्या होता है कि जैसे ही वहाँ पर नटालिया आती है और जो लोमोव है वो उससे बातें करनी शुरू कर देता है। वो कहता है कि हम कितने अच्छे हैं, ग्लैड, मतलब हमें खुशी होनी चाहिए कि हमारी जो दोनों फैमिलीज़ हैं वो एक दूसरे को जानती हैं, हम दोनों फैमिलीज़ के जो रिलेशंस हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं स्टार्टिंग से ही। While continue to talking about his land, तभी क्या होता है वो कहता है कि हमारे पास ये लैंड है, हमारे पास वो, यानी कि अपनी बता रहा होता है कि ज़मीन जायदाद वगैरह के बारे में। He somehow mention about Oxen Meadow, तो वो इस लैंड के बारे में बात करने लग जाता है ऑक्सन मीडोज के बारे में भी। Which earlier was a disputed property, जो कि स्टार्टिंग में क्या था कि एक विवाद वाली प्रॉपर्टी थी, यानी कि उसके ऊपर काफ़ी सारे जैसे प्रॉब्लम्स थी, बट इज़ नाउ हिज, लेकिन अब ये इनकी है, मीन्स कि वो लड़के की है, लोमोव की। Natalia could not believe a word he is saying about because she believed that Oxen Meadows belong to her family. अब क्या होता है कि जो नटालिया होती है उसे ये लगता है कि ये लड़का तो झूठ बोल रहा है, ये जो लैंड है ये लोमोव वालों का नहीं है बल्कि ये उनका है, उनकी फैमिली से बिलोंग करता है। Both of them enter into a heated discussion. तब क्या होता है कि दोनों ही यानी कि इस टॉपिक पर क्या आर्ग्यूमेंट करने लग जाती हैं। वो कहती है कि ये हमारी लैंड है और वो कहने लग जाता है कि नहीं ये हमारा लैंड है, एंड एक्ट चाइल्डिशली, और वो क्या है कि बच्चों की तरह बिहेव करने लग जाते हैं। When Lomov enter just to get the conversation more heated, तभी क्या होता है, सॉरी चुबुकोव एंटर, अब क्या होता है कि जो लड़की के फादर होते हैं वो वहाँ पर आ जाते हैं। They shout and scream while Lomov suffer from extreme pounding of his heart, a full side pull and a nerve foot. अब क्या होता है कि वो चिल्लाने लग जाते हैं, काफ़ी आर्ग्यूमेंट ज़्यादा होने लग जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो लोमोव होता है उसको क्या है कि प्रॉब्लम होने लग जाती है। They throw Lomov out of the house, और इसी आर्ग्यूमेंट में क्या होता है कि जो चुबुकोव होता है वो क्या करता है कि लोमोव को घर से बाहर निकाल देता है एंड कंटिन्यू कर्सिंग हिम। घर से बाहर निकालने के बाद भी क्या है कि वो उसी के बारे में बुरा बोलता रहता है। While speaking ill of him, और जब वो चुबुकोव है जो वो लोमोव के बारे में बुरा बोल रहा होता है, चुबुकोव, एक second, Chubukov unintentionally relieved that he had come with a marriage proposal for Natalia. अब वो जब बुरा बुरा बोल रहा होता है तभी वो नटालिया के आगे कहता है कि ये तुम्हारे लिए आया था, ये तुम्हें प्रपोज करने के लिए आया था। तो जैसे ही नटालिया इसके बारे में सुनती है, Natalia with surprise Natalia and she immediately regret sending him out. तब क्या है कि जो नटालिया होती है वो इमीडिएटली उसी टाइम क्या है कि रिग्रेट फील करने लग जाती है, उसे रिग्रेट होने लग जाता है, पछतावा होने लग जाता है कि एक तो वो अगला प्रपोज करने के लिए आए और उन्होंने उसको घर से बाहर निकाल दिया। She tell her father to bring him back immediately. अब वो अपने फादर को कहती है कि तुरंत उसे वापस बुला लो। And Chubukov curse himself on being a father of a grown up daughter. अब जो चुबुकोव होता है वो खुद को भी कर्स करने लग जाता है, खुद के बारे में बुरा बोल बुरा बोलने लग जाता है on being a father of grown up daughter, कि वो मतलब कहता है कि मैं तो तेरा पक्ष ले रहा था और तू मेरे को ही सुना रही है, लड़की के साथ थोड़ा हो जाता है। वैन लोमोव रिटर्न्स, तो फिर क्या होता है कि उसका फादर है जो वो लोमोव को वापस बुला कर लाता है। अब जो लोमोव होता है वो वापस आ जाता है। Natalia tries to divert to another topic. अब जो नटालिया होती है वो क्या करती है कि किसी और टॉपिक पर डिस्कशन करने लग जाती है ताकि उस टॉपिक से डाइवर्ट हो जाए। And started talking about shooting. अब वो क्या है कि शूटिंग के बारे में बातें करने लग जाते हैं। Somehow they enter into an argument involving their dogs. अब वो फिर एक आर्ग्यूमेंट पे आ जाते हैं जिसमें वो अपने डॉग्स के बारे में बात करने लग जाते हैं। नटालिया फील्स that, नटालिया को लगता है her Schweizer is better than Lomov guess. वो सोचते हैं कि उसका जो डॉग है वो लोमोव के डॉग से अच्छा है। यहाँ पर दोनों के डॉग्स के नाम दिए हुए हैं, मे बी आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। दे कंटिन्यू आर्गिंग, तो अब वो दोनों ही कंटिन्यू आर्गिंग करते हैं। नटालिया कहती है कि मेरा डॉग अच्छा है, लोमोव कहता है कि मेरा डॉग ज़्यादा बेस्ट है। तो इनके बीच में आर्ग्यूमेंट चल रहा होता है। When Chubukov enter the scene only to make the situation worse once again. अब क्या होता है कि चुबुकोव वापस जब वो देखते हैं कि फिर से इनकी जो आर्ग्यूमेंट है वो बढ़ता जा रहा है, कंडीशन फिर ख़राब होती जा रही है। एवरीवन गेट्स हाइपर, तो सा-, सभी क्या है भटके हुए होते हैं, मतलब ज़्यादा भड़क जाते हैं कि नहीं ये गलत बोल रहा है, मेरा डॉग अच्छा है, मेरा डॉग अच्छा है, इस तरीके से। And Lomov finally falls due to his palpitations. अब क्या होता है कि लोमोव है जो उसको प्रॉब्लम तो होती है पैल्पिटेशंस की, जिसके कारण क्या होता है कि वो अनकॉन्शियस हो जाता है, वो बेहोश हो जाता है। Even then cursing continue when suddenly Natalia notice that, तभी जो नटालिया होती, यानी कि अभी उनके बीच में लड़ाई चल रही होती है, तभी जो नटालिया है वो ये नोटिस करती है ही इज़ अनकॉन्शियस, कि वो तो बेहोश हो गया। They try to get water down, तो अब वो क्या करते हैं कि उसके ऊपर पानी डालने की कोशिश करते हैं जिससे कि क्या है कि उसे होश आ जाए। एक सेकेंड, हम्म, तो <clears throat> उसको पानी पुनी पिलाने की कोशिश की फिर इन्होंने, but end of getting unsuccessful, लेकिन क्या कि उसे होश नहीं आता। एंड डिक्लेयर हिम डेड, तो वो सोचते हैं कि कहीं ये मर ही ना गया हो। It is only when, uh, Lomov moves a little bit, तभी क्या होता है कि जो लोमोव होता है उसकी बॉडी में थोड़ी सी यानी कि मूवमेंट होती है। They feed him some water, तभी क्या है कि वो उसको पानी पिला देते हैं। Lomov forcefully hands over Natalia's hand to him, sorry Chubukov forcefully. अब क्या होता है कि जो लड़की का फादर होता है चुबुकोव, वो क्या करता है कि, अ, अपनी लड़की का जो हैंड है वो उठाकर लड़के के हाथ पर रख देता है एंड गिव्स हिज ब्लेसिंग, और अपनी दुआएँ देने लग जाता है and ask them to kiss. Lomov still not fully conscious, does not understand what is going on. जो लोमोव होता है वो अभी बेहोशी होता है, प्रॉपर तरीके से कॉन्शियसनेस नहीं होती उसमें, जिसके कारण उसको समझ ही नहीं आता कि ये चल क्या रहा है। When he finally come to his sense, और जैसे ही वो सही होता है, थोड़ा सेट होता है, संभलता है, ही express his excitement and kiss Natalia's hand. तब वो क्या होता है कि वो एक्साइटेड हो जाता है और वो क्या है नटालिया का हाथ पकड़ता है और उसे नोटलिया के हैंड पर किस कर देता है। नोटलिया बीइंग चाइल्डिश, अब जो नोटलिया होती है वो अभी भी क्या है कि बचपने वाली ही बातों में आ जाती है एंड कहती है एज शी इज़, अब वो उसको वापस चिढ़ाती है, manipulate him into accepting that Switzer is better than Gas, but Lomov being adamant as he is refuse to accept it. अब वो उसको फिर से चिढ़ाती है कि मेरा जो डॉग है वो तेरे डॉग से ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जो लोमोव होता है वो इसे एक्सेप्ट नहीं करता है। Thus once again the quarrelling continue, जिसके कारण उनका अभी भी इस टॉपिक पे जो आर्ग्यूमेंट होता है, जो लड़ाई झगड़ा होता है, वो चलता ही रहता है। सो, ये बात थी प्रपोजल के बारे में कि लड़का लड़की को प्रपोज करने के लिए जाता है, लेकिन लड़का है जो और जो लड़की को जब पता चलता है कि वो उसको प्रपोज करने आया है, दोनों ही इस मेन बात से हट कर बेकार के जो टॉपिक्स होते हैं उनके ऊपर आर्ग्यूमेंट करते रहते हैं। सो होपफुली आपको ये जो स्टोरी है वो समझ में आ गई होगी। किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो ज़रूर बताना, कमेंट सेक्शन में आप मैसेज कर सकते हो। Thank you friends for watching my video. Thank you.